सो ये कहानी शुरू होती है सेल सागा से। गोहान ने सेल को हरा दिया था। ड्रैगन बॉल्स को यूज करके सी फाइटर्स अपनी विश मांगते हैं, पर गोहान काफी सैड फील कर रहा था। गोहान के मन में अभी भी ये बात चल रही थी, अगर उसने बेवकूफी ना की होती उसके फादर जिंदा होते। पर गोहान को ये बात भी काफी जल्दी समझ आती है, दुखी होने से कुछ नहीं होगा, जो उसके फादर किया करते थे अब वो गोहान को करना होगा। सो गोहान मन बनाता है वो ऑलवेज ट्रेनिंग करेगा, अर्थ को प्रोटेक्ट करेगा एंड अपनी पढ़ाई भी अच्छी तरह से करेगा, because उसे चीची की बात भी माननी थी। कहानी आती है बू सागा पे। गोहान हाई स्कूल जाता है। कहानी ऐसे सेम होती है, बस एक छोटा सा चेंज आता है। गोहान की पावर पहले के मुकाबले काफी हद तक बढ़ चुकी थी because उसने ऑलवेज ट्रेनिंग किया था। गोहान के हाई स्कूल का सफर भी सेम होता है। फिडल गोहान को फोर्स करती है उसे वर्ल्ड मार्शल आर्ट टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट करना होगा। गोकू बताता है वो एक दिन के लिए वापस आ रहा है एंड सब काफी खुश हो जाते हैं, एक्साइटेड भी, because काफी टाइम बाद वो गोकू से मिलने वाले थे एंड गोटेन तो पहली बार अपने फादर को देखने वाला था। गोहान अपनी ट्रेनिंग पे और ज्यादा फोकस करता है। गोहान फिडल एंड गोटेन को भी ट्रेन करता है। गोहान जानता था टूर्नामेंट आसान नहीं होगा, बाकी सी फाइटर्स भी टूर्नामेंट में होंगे। अगर गोहान की पावर पे नजर डाले तो इस पॉइंट ऑफ टाइम पे Gohan super Saiyan 2 Goku and Majin Vegeta की पावर के ऊपर था। गोहान की पावर इससे ज्यादा नहीं बढ़ी because एक सेयन को एक एम चाहिए होता है जिससे वो अपनी पावर को काफी तेजी से इंक्रीज करता है। बिना कोई एम के एक सेयन की पावर इतनी तेजी से नहीं बढ़ती। फॉर एग्जाम्पल सेल सागा में गोकू एंड गोहान का एम था सेल की पावर के ऊपर जाना, तो गोकू एंड गोहान ने उस तरह से ट्रेनिंग किया। पर अभी गोहान अर्थ का सबसे पावरफुल जी फाइटर था। अर्थ पे कोई भी दिक्कत नहीं आई थी जो गोहान की पावर को काफी ऊपर लेके जाती, तो गोहान नॉर्मली ट्रेनिंग करता है बिना किसी एम के। कहानी सेम होती है, वर्ल्ड मार्शल आर्ट टूर्नामेंट होता है, स्पोपोविच एंड फिडल की फाइट होती है। फिडल की ऐसी हालत देख के गोहान के अंदर एक अलग तरह का रेज आने लगता है, पर गोकू गोहान को शांत कर लेता है। Then Gohan and किपीटो की फाइट होती है। गोहान अपनी पावर इंक्रीज करता है और ये वाला पावर अप ओरिजिनल सीरीज के मुकाबले बहुत ज्यादा था। यामू एंड स्पोपोविच गोहान की एनर्जी लेने आते हैं। सुप्रीम काई दोनों को ऐसा करने देते हैं, दोनों गोहान की एनर्जी लेते हैं और यहाँ से चले जाते हैं। Then जैसा ओरिजिनल सीरीज में हुआ था बिल्कुल वैसा ही होता है। सी फाइटर्स दोनों का पीछा करते हैं, बाबिडी की लोकेशन पे पहुंच जाते हैं, किपीटो मारा जाता है, पिकोलो एंड क्रिलिन पत्थर में बदल जाते हैं। Then Goku, Gohan, Vegeta, Supreme Kai Babidi की शिप के अंदर जाते हैं। सबसे पहले पुई पुई सी फाइटर से बैटल करने आता है, पर अचानक से बाबिडी की शिप शेक करने लगती है। यामू एंड स्पोपोविच ने जो पावर कलेक्ट की थी, बाबिडी उस पावर को यूज करता है और ये पावर इनफ थी माजिन बू को एक्टिवेट करने के लिए, because Gohan बहुत ज्यादा पावरफुल था। वेजिटा सबसे पहले पुई पुई को हरा देता है एंड because माजिन बू ऑलरेडी बाहर आ चुका था। सी फाइटर सीधा माजिन बू से बैटल करने जाते हैं। बाबिडी की शिप ब्लास्ट हो जाती है, सभी सी फाइटर्स बाहर आ चुके थे। उनकी नजर जाती है माजिन बू पे, जिसने सबसे पहले टपूरा को चॉकलेट बनाया एंड उसको खा लिया। अभी गोकू, वेजिटा, गोहान बैटल करते हैं माजिन बू से। गोकू के पास सुपर सैयन 3 फॉर्म थी और गोकू ने ये बात खुद कही थी सुपर सैयन 3 फॉर्म के साथ वो माजिन बू को हरा सकता था। एंड अभी तो गोहान भी पहले के मुकाबले बहुत ज्यादा पावरफुल हो चुका था। वेजिटा तीनों में सबसे पीछे जरूर था, पर उसके पास भी सुपर सैयन 2 फॉर्म थी। तीनों सी फाइटर्स एक साथ बैटल करते हैं माजिन बू से एंड तीनों अपनी पूरी ताकत लगा के माजिन बू को आराम से हरा देते हैं। माजिन बू के हारने के बाद सुप्रीम काई को खत्म कर देते हैं। अर्थ पे सब कुछ नॉर्मल हो जाता है। तीनों सेयन अपनी बेस फॉर्म में वापस आ जाते हैं। इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता। उन्होंने माजिन बू को अंडर एस्टिमेट ना करते हुए उसे एक साथ खत्म कर दिया। गोहान गोकू से बात करने लगता है, वो नमेकियंस ड्रैगन बॉल को यूज करेंगे एंड गोकू को वापस से रिवाइव कर देंगे, पर गोकू गोहान की बात नहीं मानता। वो बोलता है उसे रिवाइव नहीं होना। अभी गोहान गोकू को समझाता है कि गोकू गलत है, अर्थ पे जो भी दिक्कत आती है वो गोकू की वजह से नहीं आती। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है माजिन बू, वो थोड़ी ना गोकू को मारने आया था। पर गोकू इस बात पे कहता है अभी जरूर कोई ना आया हो पर बाद में तो आ सकता है, और वो नहीं चाहता उसकी वजह से अर्थ को कोई दिक्कत हो। एंड बाकी जो भी दिक्कत आती है अर्थ पे, गोहान इतना पावरफुल हो चुका है वो सब कुछ संभाल सकता है। गोहान अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता है किसी तरह गोकू को मना ले, पर गोकू नहीं मानता और दूसरी दुनिया में जाने का फैसला करता है। सुप्रीम काई गोकू एंड गोहान के पास आते हैं। सुप्रीम काई कहते हैं क्या वो नमेकियंस ड्रैगन बॉल्स को यूज करके किबीटो को वापस ला सकते हैं, जिसपे गोहान कहता है बिल्कुल ऐसा हो सकता है। सुप्रीम काई कहते हैं वो गोहान को ट्रेन करना चाहते हैं। गोहान एंड गोकू ने सुप्रीम काई की मदद की थी तो सुप्रीम काई की तरफ से ये दोनों को एक गिफ्ट था। गोहान इस बात के लिए मना कर देता है क्योंकि उसे रोज स्कूल जाना होता है एंड अर्थ पे रहना उसे पसंद है, ट्रेनिंग तो वो अर्थ पे भी कर सकता है। पर सुप्रीम काई बताते हैं उनके प्लेनेट से अर्थ पे आने में उन्हें बस एक सेकंड लगता है। एक सेकंड में सुप्रीम काई पूरे मल्टीवर्स में कहीं भी टेलीपोर्ट हो सकते हैं। एंड काइस के साथ ट्रेनिंग करके गोहान काफी कुछ सीख पाएगा एंड काफी जल्दी डेवलप करेगा। गोहान इस बारे में सोचने लगता है और गोकू से पूछता है वो इस बारे में क्या सोचते हैं। गोकू कहता है गोहान को जाना चाहिए, वो काफी कुछ सीख पाएगा। गोहान गोकू की बात मान जाता है, पर अभी गोकू का दूसरी दुनिया में जाने का टाइम हो चुका था। गोकू भी सभी को अलविदा कहता है। वेजिटा गोकू के पास आता है और बोलता है वो जानता है गोकू से ऊपर है पर वो पीछे नहीं रहने वाला। अगली बार जब भी गोकू और वेजिटा मिलेंगे वो बैटल जरूर करेंगे। गोकू सबको अलविदा कह के दूसरी दुनिया में चला जाता है। वेजिटा अपनी ट्रेनिंग स्टार्ट कर देता है एंड उसको पता था आगे उसे किस रास्ते पे जाना था। गोहान सुप्रीम काई के साथ सबसे पहले प्लेनेट नेमिक पे जाता है। वहां पर किबीटो को फिश पैक किया जाता है। Then उसके बाद गोहान सुप्रीम काई किबीटो काइस के प्लेनेट पे जाते हैं। सुप्रीम काई गोहान को ट्रेन करना शुरू करते हैं। गोहान की ट्रेनिंग सी सॉर्ट के साथ शुरू होती है एंड गोहान काफी जल्दी सी सॉर्ट को तोड़ देता है because Gohan already काफी स्ट्रॉन्ग था एंड एल्डर काई बाहर आ जाते हैं। एल्डर काई देखते हैं गोहान ने उनको बाहर लाया था तो एल्डर काई बदले में गोहान का पोटेंशियल अनलॉक कर देते हैं एंड अभी गोहान की पावर अलग ही लेवल पे पहुंच चुकी थी। गोहान ऑलरेडी बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग था और अभी अपने पोटेंशियल अनलॉक के साथ या फिर कह सकते हैं अपनी अल्टीमेट फॉर्म के साथ गोहान अगेन सबसे ऊपर आ गया था और वो भी नहीं रुकता, काइस के साथ ट्रेनिंग करता रहता है। अब से चार साल तक गोहान काइस के प्लेनेट पे ट्रेनिंग करता है और वेजिटा कैप्सूल कॉर्पोरेशन पे गोहान ने अपनी स्टडीज पे भी पूरा ध्यान दिया था। वो एक बहुत ब्राइट स्टूडेंट था। पर अभी बीरस जाग चुके थे। कहानी ऐसे सेम होती है, बीरस एंड वीस की बातें चलती है। बीरस को पता चलता है फ्रीजा मारा जा चुका है, सेयन गोकू ने फ्रीजा को मारा है एंड बीरस को ये भी पता चलता है सेयन गोकू भी मर चुका है। पर अर्थ पे अभी भी कुछ सेयंस है जिनसे सुपर सेयन गॉड के बारे में पता चल सकता है। यहाँ से कहानी थोड़ा चेंज होती है। वीस एंड बीरस किंग काई के प्लेनेट पे नहीं जाते, वो सीधा अर्थ पे जाते हैं। वीस एंड बीरस अर्थ पे आते हैं, यहाँ पे नाचते हैं, गाते हैं, खाना खाते हैं, पूरी तरह से एंजॉय करते हैं एंड उसके बाद बोर हो जाते हैं। पार्टी पूरी तरह से एंजॉय करने के बाद बीरस सुपर सेयन गॉड के बारे में पूछते हैं। गोहान एंड वेजिटा बताते हैं उन्हें सुपर सेयन गॉड के बारे में कुछ नहीं पता। बीरस गुस्सा हो जाते हैं एंड कहते हैं या तो सुपर सेयन गॉड को ला के दो या फिर अपने प्लेनेट को अलविदा कह दो।